कि पवन सिंह और उनकी पत्नी की जो तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, वो कहीं से भी फेक नहीं है, एडिटेड नहीं है, बल्कि रियल तस्वीर है। अब सबसे पहले आप उस तस्वीर को हमारे स्क्रीन पर देखिए। तस्वीर देखकर आपको भी एक बार को मेरी तरह लगेगा कि तस्वीर शायद एडिटेड है, क्योंकि जब से एआई आया है तब से कुछ भी हम ये नहीं कह सकते हैं कि असंभव है। अब सब अपने व्हाट्सएप के अबाउट में जहां पवन सिंह जय माता दी लिखा करते थे, जय श्री राम लिखा करते थे, वहां अब पवन सिंह ने लिखा है जियो मेरी जान। और ये सारी बातें हम खुद से नहीं कह रहे हैं, ये कहना है पवन सिंह के एक बेहद करीबी यूट्यूबर कहे जा सिंह का डीपी देखिए। और जब मैंने पवन सिंह का डीपी देखा तो मैं हैरान रह गया। जब मैंने देखा कि जिस प्रोफाइल में, जिस डीपी में पवन सिंह अपने साथ अपने मां की तस्वीर लगाकर रखते थे, अब उस डीपी में पवन सिंह और उनकी पत्नी ज्योति सिंह की तस्वीर नजर आ रही है। पहले तो मुझे इस तस्वीर को देखकर विश्वास ही नहीं हुआ। मैंने इस तस्वीर के पीछे की जब सच्चाई जाननी चाहिए और जब मैंने लोगों से ये पता करने की कोशिश की कि क्या ये तस्वीर वाकई सही है या फिर ये एडिटेड है, तब लोगों ने मुझसे कहा कि आप जाकर पवन सिंह का डीपी देखिए। और जब मैंने पवन सिंह का डीपी देखा तो मैं हैरान रह गया। जब मैंने देखा कि जिस प्रोफाइल में, जिस डीपी में पवन सिंह अपने साथ अपने मां की तस्वीर लगाकर रखते थे, अब उस डीपी में पवन सिंह और उनकी पत्नी ज्योति सिंह की तस्वीर नजर आ रही है। और अपने व्हाट्सएप के अबाउट में जहां पवन सिंह जय माता दी लिखा करते थे, जय श्री राम लिखा करते थे, वहां अब पवन सिंह ने लिखा है जियो मेरी जान। और ये सारी बातें हम खुद से नहीं कह रहे हैं, ये कहना है पवन सिंह के एक बेहद करीबी यूट्यूबर का, उनका ये दावा है कि पवन सिंह और उनकी पत्नी की जो तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है वो कहीं से भी फेक नहीं है, एडिटेड नहीं है, बल्कि रियल तस्वीर है। अब सबसे पहले आप उस तस्वीर को हमारे स्क्रीन पर देखिए। तस्वीर देखकर आपको भी एक बार को मेरी तरह लगेगा कि तस्वीर शायद एडिटेड है, क्योंकि जब से एआई आया है तब से कुछ भी हम ये नहीं कह सकते हैं कि असंभव है। अब सब कुछ पॉसिबल हो सकता है और इसीलिए कहीं ना कहीं इस तस्वीर को देखकर ये लोग कयास लगा रहे थे कि ये भी एडिटेड तस्वीर है, जानबूझकर पवन ज्योति को एडिट किया गया है। लेकिन सोशल मीडिया पर पिछले एक दिन से जो भी खबरें चल रही हैं वो खबरें ये बता रही हैं कि पवन सिंह और ज्योति सिंह लखनऊ में ये लोग मिले हैं, दोनों का परिवार आया था, दोनों की बातचीत हुई है और उसी वक्त की ये तस्वीर है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। और बाकी पवन सिंह के जितने भी फैंस हैं, दर्शक हैं, उनके चाहने वाले हैं, उन सबके लिए ये शॉकिंग न्यूज इसलिए भी है क्योंकि पवन सिंह ऐसा कुछ करने वाले हैं, उनकी कोई प्लानिंग है, वो अपनी पत्नी से मिलने वाले हैं, इस बात का अंदाजा भी किसी को नहीं था। मतलब किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि जो पति पत्नी सोशल मीडिया पर आकर एक दूसरे को लगातार बयानबाजी कर रहे हैं, एक दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं, टीका टिप्पणी कर रहे हैं, एक दूसरे को लोगों की नजर में गिरा रहे हैं, वो इंसान अचानक से एक दूसरे से मिल लेगा। और इसकी कोई प्लानिंग पहले से थी, क्या था, ये सब किसने कराया, कौन मेडिएट कर रहा है, इसकी कोई खास खबर सामने नहीं आ पा रही है।
बस ये बताया जा रहा है कि ये सब रातों रात हुआ है, यानी अचानक से ये प्लानिंग पूरा हुआ है। लखनऊ में इनकी दोनों फैमिली आई है, दोनों लोग मिले हैं और सोशल मीडिया पर अब तक सिर्फ ये तस्वीर जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये वायरल हो रहा है और बताया जा रहा है कि ये दोनों पति पत्नी साथ में मिले हैं, लखनऊ में मिले हैं, दोनों की बातचीत हुई है और अब सेटलमेंट भी हो सकती है। हालांकि हम इस बात की पुष्टि नहीं करते हैं कि ये तस्वीर रियल है, हो सकता है एडिटेड हो, क्योंकि ऐसी कई तस्वीरें पवन और ज्योति के साथ में आ चुकी हैं और जब आ, तस्वीरों की पुष्टि की जाती है तो पता चलता है कि ये रियल तस्वीर नहीं है बल्कि फेक है। आ, पवन के कितने फैंस हैं जो ऐसी तस्वीरें एडिट कर देते हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर इन दोनों के रिश्ते को लेकर जो खबर आ रही है वो खबर ये है कि सेटलमेंट हो सकता है, ये दोनों राजी हो गए हैं साथ रहने को, अब इनका तलाक नहीं होगा। और ये दावा कई सारे लोग कर रहे हैं, पवन के बेहद करीबी यूट्यूबर कह, कह रहे हैं, वो तो कह रहे हैं कि पवन सिंह ने बल्कि डीपी भी लगा रखा है ज्योति सिंह के साथ की, यानी यही तस्वीर। हम आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा देंगे। और भोजपुरी के एक पुराने डायरेक्टर हैं, उनका भी दावा है कि इस बात में हंड्रेड परसेंट सच्चाई है कि ये दोनों मिले हैं और अब ये दोनों एक हो जाएंगे। और जब इतने सारे लोग एक साथ एक ही बातें कहने लगे तब एक बार को हम भी ये मानने पर मजबूर हो जाते हैं कि शायद हो सकता है ये पति पत्नी आपस में मिले हो। बाकी इस पूरी खबर से जुड़ी कोई भी नई जानकारी, कोई नया अपडेट सामने आएगा, हम आपको तुरंत बताएंगे। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।